राष्ट्रीय उपलब्धि सर्वेक्षण NAS से परिचय के संबंध में Diksha App पर एक डिजिटल कोर्स लॉन्च किया गया है, जिसे प्रदेश के जो शिक्षक हैं वे कर सकते हैं और जब कोर्स कर लेंगे तब इसके उपरांत इन्हें इसका एक सर्टिफिकेट भी प्राप्त होगा। आइए देखते हैं कि इस कोर्स को Diksha App पर हम कैसे कर सकते हैं। इसकी एक पूरी प्रोसेस हम देखेंगे, क्योंकि आपको जो प्रमाण पत्र है आप इसमें सही तरीके से लॉगिन करेंगे तभी आपको इसका प्रमाण पत्र प्राप्त होगा। तो आइए देखते हैं कि इसमें जो Diksha App है कैसे इंस्टॉल करना है, इसमें लॉगिन कैसे करना है और इसके उपरांत इस कोर्स को कैसे करना है। तो इसके लिए सबसे पहले आपको अपने मोबाइल में जो Diksha App है इसे इंस्टॉल कर लेना है, या फिर हो सकता है कि आपके मोबाइल में पहले से Diksha App इंस्टॉल हो। यदि इंस्टॉल नहीं है तब आपको प्ले स्टोर ओपन करना है और इसमें सर्च करना है Diksha App. जैसे आप सर्च करेंगे तो स्कूल एजुकेशन NCERT का एक ऐप आपको इसमें दिखाई देगा, Diksha App, जो कि लगभग 48 MB के आसपास का ऐप है, जिसे आपको इंस्टॉल पर क्लिक करके इंस्टॉल कर लेना है। जैसे आप क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हैं लगभग 40 MB का ऐप है, तो बहुत ही जल्दी से जो ऐप है वो इंस्टॉल हो जाएगा। इंस्टॉल होने के बाद इसे आपको ओपन करना है। जैसे हम ओपन करेंगे तो थोड़ी प्रोसेस होगी और एक नया इंटरफेस हमारे सामने आ जाएगा। अब यहाँ पर आप देखेंगे कि सबसे पहले तो आपको लैंग्वेज सेलेक्ट करना है कि किस लैंग्वेज में आप इस ऐप को ऑपरेट करना चाह रहे हैं। तो जो भी लैंग्वेज हो वो सेलेक्ट करें और कंटिन्यू पर क्लिक कर दें। कंटिन्यू पर क्लिक करने के पश्चात इसमें पूछा जाएगा कि आपका रोल क्या है। आप टीचर हैं, स्टूडेंट हैं, पेरेंट्स हैं, जो भी आपका रोल हो वो सेलेक्ट करें। चूँकि हम टीचर हैं तो हम टीचर सेलेक्ट करेंगे। जैसे हमने टीचर सेलेक्ट किया तो थोड़ी प्रोसेस हुई और इसके उपरांत हमें अपना जो बोर्ड है वो सेलेक्ट कर लेना है। तो चूँकि हम एमपी बोर्ड से हैं, स्टेट मध्य प्रदेश, तो हम अपना बोर्ड सेलेक्ट करेंगे और सबमिट पर क्लिक कर देंगे। इसके बाद में आप देखेंगे कि आपका मीडियम जो माध्यम है वो पूछा जाएगा, तो माध्यम जो भी हो वो सेलेक्ट करें, सबमिट पर क्लिक करें। इसके पश्चात आप किन किन कक्षाओं में अध्यापन करा रहे हैं वो कक्षा आपको यहाँ से सेलेक्ट करना है और सबमिट पर क्लिक कर देना है। इसके बाद में कंटिन्यू पर क्लिक करें। जैसे हम कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे तो फिर से थोड़ी प्रोसेस होगी और इसके उपरांत अब इसमें हमें जैसे आप देख सकते हैं कि कुछ मैसेज आ रहे हैं जिसे आप रीड कर सकते हैं, इसे हम कैंसिल करते हैं। अब सबसे पहले इसमें हमें लॉगिन करना है। लॉगिन करने के लिए लेफ्ट साइड पर जो तीन आड़ी लाइनें दिख रही हैं इस पर क्लिक करें। क्लिक करने के बाद में आप देखेंगे कि सबसे लास्ट में लॉगिन का एक ऑप्शन दिया गया है। सिंपली इस पर क्लिक करके हमें लॉगिन करना है। अब लॉगिन करने के लिए आप देखेंगे कि इसमें काफ़ी सारे ऑप्शन दिए गए हैं। आप चाहें तो अपने मोबाइल नंबर से इसमें लॉगिन कर सकते हैं, अपना जो गूगल अकाउंट है इससे भी लॉगिन कर सकते हैं। लेकिन आप शिक्षक हैं और आपको इसका प्रमाण पत्र भी चाहिए तो इसके लिए आपको सबसे अंत में जो ऑप्शन दिया गया है लॉगिन विथ स्टेट सिस्टम, इस पर क्लिक करके ही लॉगिन करना है। अपने यूज़र नेम अर्थात आपका यूनिक आईडी और जो भी एजुकेशन पोर्टल का पासवर्ड हो इससे ही आपको लॉगिन करना है। तो हम सबसे अंत में जो ऑप्शन दिया गया है लॉगिन विथ स्टेट सिस्टम, इस पर क्लिक कर देते हैं। जैसे हमने क्लिक किया तो थोड़ी प्रोसेस होगी और एक नए पेज में हमें अपना स्टेट सेलेक्ट कर लेना है। तो जैसे हम क्लिक करेंगे तो यहाँ पर सभी स्टेट आएंगे, हम यहाँ पर अपना जो स्टेट है वो सेलेक्ट करेंगे। अब यहाँ पर ध्यान देने वाली बात कि मध्य प्रदेश दो बार लिखा हुआ है, तो आपको Madhya Pradesh teacher, state Madhya Pradesh teacher जो ऑप्शन दिया गया है इसे सेलेक्ट करना है और सबमिट पर क्लिक करना है। इसके बाद में एक नया पेज आएगा जहां पर यूज़र नेम में आपको अपना यूनिक आईडी फिल करना है, पासवर्ड में एजुकेशन पोर्टल का जो भी आपका पासवर्ड हो वो फिल करें और लॉगिन पर क्लिक कर दें। अब जैसे ही हम लॉगिन पर क्लिक करेंगे तो थोड़ी प्रोसेस होगी और प्लीज़ वेट के लिए यहाँ पर मैसेज आएगा और हम इसमें लॉगिन हो गए हैं। अब यहाँ पर कोर्स करने के लिए हो सकता है कि इसमें कुछ डिटेल आपसे और पूछा जाए, तो उन सभी डिटेल्स को आपको इसमें फिल कर लेना है और इसके उपरांत इसमें लॉगिन करना है। अब चूंकि हमें कोर्स करना है तो कोर्स करने के लिए आप कोर्स को सीधे सर्च कर सकते हैं या फिर इस कोर्स की जो लिंक है आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मिल जाएगी। यदि कोर्स को सर्च करना है तो आप ऊपर जो सर्च का आइकॉन बना हुआ है इस पर क्लिक करें और क्लिक करने के उपरांत यहाँ पर आप सर्च करें राष्ट्रीय उपलब्धि सर्वेक्षण। जैसे हम इसमें लिखते हैं राष्ट्रीय उपलब्धि सर्वेक्षण और इसके आगे आपको लिख देना है NAS। जैसे हम इतना लिखकर इसे सर्च करेंगे तो आप देख सकते हैं इसमें काफ़ी सारे रिजल्ट आएंगे। पहला ही रिजल्ट आएगा कोर्स का, राष्ट्रीय उपलब्धि सर्वेक्षण NAS से परिचय। आपको इसे क्लिक करना है और क्लिक करने के बाद इस कोर्स में ज्वाइन हो जाना है। क्योंकि हम पहले हो चुके हैं तो इसमें प्रोग्रेस आ रही है। इसमें ज्वाइन कोर्स का ऑप्शन आएगा, इस पर क्लिक करके आपको इस कोर्स को ज्वाइन कर लेना है। अब इसमें जैसे आप कोर्स 100% पूर्ण कर लेंगे तो आपको इसका एक सर्टिफिकेट जो प्रमाण पत्र है वो भी प्राप्त होगा। इसके भी कुछ क्राइटेरिया दिए गए हैं, जैसे इसमें आप देखें कोर्स डिटेल दी गई है, कब से कब तक करना है। इसमें देख सकते हैं आप कि कोर्स एंड डेट जो है 5 दिसंबर 2024, 5 दिसंबर 2024 को जो कोर्स है वो समाप्त हो जाएगा, अर्थात 5 दिसंबर 2024 के पहले आपको इसमें एनरोल्ड हो जाना है। और, और अन्य और भी निर्देश इसमें दिए गए हैं। आप देख सकते हैं कि सर्टिफिकेट का जो क्राइटेरिया है वो दिया गया है, जिसमें बताया गया है कि 100% कोर्स पूर्ण कर लेने के उपरांत ही आपको इसका प्रमाण पत्र मिलेगा। और जब आपने कोर्स पूर्ण कर लिया है तब इसके within ten days you will receive your certificate within ten days, अर्थात आप अपना जो प्रमाण पत्र है 10 दिनों के भीतर इसमें प्राप्त कर सकते। तो इस प्रकार से कुछ क्राइटेरिया भी इसमें दिया गया है। तो इस प्रकार बहुत ही आसानी से राष्ट्रीय उपलब्धि सर्वेक्षण NAS से जो परिचय है, इससे संबंधित जो डिजिटल कोर्स है जो कि Diksha App में लॉन्च किया गया है, इसमें हम ज्वाइन हो सकते हैं और इस कोर्स को बहुत ही आसानी से कर सकते हैं। इसमें कोर्स का जो मॉड्यूल है वो भी आप देख सकते हैं, प्री वर्क है, कोर्स सत्र है और पोस्ट वर्क है। इस प्रकार से तीन मॉड्यूल इसमें दिए गए हैं, तीनों को आपको 100% पूर्ण करना है और इसके उपरांत ही इसका जो सर्टिफिकेट है वो आपको प्राप्त होगा। तो आशा है जानकारी आप समझ पाए होंगे। मिलते हैं कुछ इसी प्रकार की जानकारी के साथ में नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद।